ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको भगवान शिव के एक ऐसे महाशक्तिशाली मंत्र के बारे में बता रही हूँ जिसका प्रयोग करने से साधक शत्रु को किसी भी मनचाहे रोग से बीमार कर सकता है। यानी कि साधक को शत्रु को किसी भी विशिष्ट रोग से पीड़ित करना है तो वह इस मंत्र का प्रयोग कर सकता है। इस शिवजी के मंत्र की खास और अच्छी बात यह है कि साधक अगर चाहे तो उस शत्रु को फिर से ठीक कर सकता है, यानी कि दिए गए रोग से मुक्त कर सकता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि यह एक दुश्मन को पीड़ित करने का या सज़ा देने का एक अत्यंत प्रबल और अचूक मंत्र है, इसलिए इसका प्रयोग अत्यंत सावधानी से करें। अगर कोई दुश्मन आपके या आपके परिवार के या प्रियजनों के जान के पीछे हाथ धोकर पड़ा है और आपको हद से ज़्यादा परेशान कर रहा है तो ही इस मंत्र का प्रयोग करना उचित है। अब मैं आपको मंत्र के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से देखिए और सुनिए। इस मंत्र का प्रयोग आप किसी भी दिन कर सकते हो। इसके लिए खास शुभ मुहूर्त की आवश्यकता नहीं है। आपको किसी भी मंदिर या अपने घर के अंदर के पूजा घर या भगवान की मूर्ति या तस्वीर के सामने लगाए गए अगरबत्ती या धूप की थोड़ी सी राख लेनी है और उस राख को एक छोटे से कागज़ के टुकड़े पर अपने सामने रखकर आगे जो मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूँ उसका 5022 बार जाप करना है। ऐसा करने से वह राख उस मंत्र के शक्ति से अभिमंत्रित हो जाती है।
इसके बाद उस चुटकी भर राख को जिस शत्रु को आपको बीमार करना है उसके ऊपर छिड़कनी है। यह आपको अत्यंत गुप्त रूप से और सावधानी से करना है। ऐसा करने से जिस रोग से आप शत्रु को बीमार करना चाहते हो उस रोग से शत्रु पीड़ित हो जाएगा। इस मंत्र का जाप करने के लिए आप रुद्राक्ष जापमाला का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं आपको मंत्र बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र मैंने हिंदी और अंग्रेजी में भी लिखा है। मंत्र इस प्रकार से है। ओम कल्पांते नमस्कारे फट स्वाहा। फिर से सुनिए। ओम कल्पांते नमस्कारे फट स्वाहा। अगर आप दुश्मन को दिए गए रोग से मुक्त करना चाहते हो तो पहले बताई विधि की तरह ही आपको पूजा घर या भगवान के तस्वीर के सामने की थोड़ी सी अगरबत्ती की राख एक कागज़ के टुकड़े पर रखनी है और उसके सामने बैठकर इस शिवजी के मंत्र का एक हज़ार बयालीस बार जाप करना है, जिससे वह राख मंत्र के शक्ति से अभिमंत्रित हो जाएगी। फिर उस राख को दुश्मन को चखने के लिए देना है। जब दुश्मन उस राख को चखेगा तब उसकी तबीयत फिर से ठीक हो जाएगी और वह रोग मुक्त हो जाएगा। मित्रों, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में पहले ही बताया है कि अगर दूसरा कोई भी चारा या विकल्प बचा नहीं है तो ही इस मंत्र का प्रयोग करना है। इस वीडियो का अंग्रेज़ी आर्टिकल आप हमारी साइट Prophet666 dot com पर देख सकते हो। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।